तो हेलो गाइस, कैसे उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। अभी आपके सामने है 2024 की न्यूली लॉन्च Bajaj की Pulsar NS 400Z। गाड़ी का जो रिव्यू है आपने काफ़ी सारे देखे होंगे, आपको मज़ा भी आया होगा, इसलिए मैं रिव्यू नहीं करूँगा, मैं बताऊँगा इस गाड़ी की EMI की डिटेल। तो कलर की बात करें तो यहाँ पे कलर तो है अपने पास सारे हैं, ग्रे भी है, वाइट भी है, ब्लैक भी है और रेड आपके सामने है। तो आज मैं बताने वाला हूँ इस गाड़ी की EMI की डिटेल कि आप मिनिमम या फिर मैक्सिमम कितनी Down Payment करके इस बाइक को परचेस कर सकते हो। एक साल, दो साल, तीन साल के लिए फाइनेंस करवाते हो तो आपकी पर मंथ की EMI क्या आने वाली है, डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से लगेंगे, शोरूम से आपको कौन-कौन से पेपर दिए जाएंगे, वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। बस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी को जब आप लेने के लिए शोरूम के अंदर जाओगे तो वहाँ पर मिलेगी आपको फाइव ईयर इंजन वारंटी, पाँच साल का इंश्योरेंस, कुछ सर्विस आपको फ्री मिलेगी जिसमें लेबर चार्ज नहीं लगेगी, उसका ऑयल का पैसा आपको पे करना पड़ेगा। बात करें पेपर की तो वहाँ पे आपको इंश्योरेंस पेपर मिलेगा, बिल दिया जाएगा, टेम्परेरी आरसी मिलेगी और पॉल्यूशन पेपर दिया जाएगा। अब बात करते हैं इस गाड़ी के Down Payment की, तो इस गाड़ी को आप मिनिमम फोर्टी थाउजेंड की Down Payment करके आराम से ले सकते हो। अब आप चाहो तो तीस हज़ार भी Down Payment दे सकते हो, लेकिन उसके लिए आपके सिविल का बेस्ट और बेटर होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सिविल आपका रहेगा सेवन फिफ्टी प्लस, तो आपको जो है तीस हज़ार में भी बाइक मिल जाएगी। तो अगर आप इस बाइक को लेने के लिए Down Payment करते हो चालीस हज़ार की और फाइनेंस करवाते हो बारह महीने के लिए, तो आपकी जो EMI है वो बनेगी सोलह हज़ार सत्रह रुपये की, जो कि हर महीने आपको पे करनी पड़ेगी। अठारह महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे चालीस हज़ार की Down Payment देके तो ग्यारह हज़ार एक सौ तिरसठ रुपये की EMI बन जाती है हर महीने की। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए फाइनेंस करवाओगे चालीस हज़ार की Down Payment देके तो आठ हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये की EMI बनेगी पर मंथ की। आप ज़्यादा Down Payment करते हो, लगभग साठ हज़ार के आसपास आपकी Down Payment रहती है और फाइनेंस करवा रहे हो आप बारह महीने के लिए, तो आपकी जो EMI है हर महीने की वो बनेगी चौदह हज़ार एक सौ पिचासी रुपये की। अठारह महीने के लिए फाइनेंस करवाओगे साठ हज़ार की Down Payment देके तो नौ हज़ार आठ सौ छियासी रुपये की आपकी EMI बन जाती है पर मंथ की। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए फाइनेंस करवाते हो आप इस बाइक को तो सात हज़ार सात सौ सैंतीस रुपये की आपकी EMI बन जाती है पर मंथ की। आपका बजट अच्छा है, सैलरी अच्छी है, सैलरी सीधा अकाउंट में आती है और आप ज़्यादा Down Payment करते हो लगभग अस्सी हज़ार तक की और फाइनेंस करवाते हो बारह महीने के लिए, तो आपकी पर मंथ की EMI बनेगी बारह हज़ार तीन सौ तिरपन रुपये की। तो जितना ज़्यादा आप Down Payment करते हो उतनी ही कम आपकी EMI बनती चली जाती है और सिविल बेस्ट होता है तो आपको आरओआई भी थोड़ा कम हो जाता है, जिससे आपकी जो EMI है तो और कम होने लगती है। तो अट्ठारह महीने के लिए आप फाइनेंस करवाओगे इस बाइक को तो आठ हज़ार छः सौ दस रुपये की आपकी EMI बनेगी, जो कि पर मंथ आपको पे करनी पड़ेगी। चौबीस महीने यानी दो साल के लिए फाइनेंस करवाओगे अस्सी हज़ार की Down Payment दे के तो छः हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये की आपकी EMI बन जाएगी पर मंथ की। तो आपका जो EMI प्लान है वो कुछ इस तरह से रहने वाला है। बाकी डिपेंड करता है आपके Down Payment पे, आपके सिविल स्कोर पे। सिविल स्कोर बढ़िया रहेगा तो कम Down Payment पे भी आपको बाइक मिल जाएगी और आपकी EMI जो है और कम हो जाएगी। अब डॉक्यूमेंट्स की बात कर लेते हैं कि बाइक को लेने के लिए डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए। तो तीन डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक से जुड़ी कोई भी डिटेल। उसमें भी तीन चीज़ आती हैं, चेकबुक, पासबुक और एटीएम कार्ड।
चेकबुक के थ्रू भी आप बाइक ले सकते हो। पासबुक दिखाते हो तो छः महीने का बैंक स्टेटमेंट दिखाना पड़ेगा। छः महीने का नहीं है तो तीन महीने का कंपलसरी है, वो दिखा के आप इस बाइक को परचेस कर सकते हो। एटीएम कार्ड सबसे बेस्ट होता है। एटीएम कार्ड ऐड करवाने के बाद आपकी जो ट्रांजैक्शन है वो हो जाती है ऑनलाइन, जिसे हर महीने आपकी जो EMI होगी वो कटेगी सीधा आपके अकाउंट से, आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी। बस इतना ध्यान रखना है, जो भी EMI की डेट हो उसे दो दिन पहले चेक कर लेना अकाउंट में पैसा है या फिर नहीं। अगर एक दिन भी आप मिस करते हो गलती से तो 500 से 700 रुपये तक की आपकी पेनल्टी लग सकती है, जिसमें आप ही का लॉस है। तो ध्यान रखना EMI की डेट मिस मत करना। बाकी गाड़ी की EMI, down payment, डॉक्यूमेंट्स और पेपर सबके बारे में मैं आपको बता चुका हूं। फिर भी कुछ मिस रह गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना, वो मैं आपको बता दूंगा। तो गाड़ी कैसे लगी, EMI कैसे लगी बता देना। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो शेयर कर देना, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो गाइज लेते हैं अलविदा, मिलते हैं अगली वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।